हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। रूही एक बहुत ही सुंदर लड़की होती है। वो एक अमीर घराने में पली बड़ी होती है, लेकिन अनाथ होती है। उसके साथ उसकी बुआ वंदना ही रहती है। रूही की शादी गौरव से होती है, लेकिन गौरव उसकी आधी जायदाद लूट कर उसे छोड़कर जाता है। <laughs> गौरव, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। तुम तो मुझसे कितना प्यार करते हो, तो फिर तुम मुझे छोड़कर कैसे जा सकते हो?
फोन रखो रूही, तुम बस खूबसूरत हो और मैं क्या? हर एक इंसान किसी भी खूबसूरत चीज से जल्दी बोर हो जाता है। मैंने सिर्फ तुम्हारी खूबसूरती से प्यार किया था और अब वो प्यार खत्म हो गया है।
इतना कहकर गौरव फोन कॉल कट कर देता है। गौरव, गौरव, गौ... दे बेटा, अपने आप को संभालो बेटा। हम्म, देखो, मैं जानती हूँ कि तुमने जब जब किसी से प्यार किया है तुम्हें दर्द के अलावा और कुछ नहीं मिला है, लेकिन तुम्हें स्ट्रांग बनना होगा रूही। रूही बहुत रोती है और वो आईने पर फूलों का गुलदस्ता फेंकती है और आईना टूटकर उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। रूही बेटा, क्या फायदा ऐसी खूबसूरती का बुआ। सब लोग मेरी सूरत से प्यार करते हैं, लेकिन कोई भी मेरी सीरत से प्यार नहीं करता। क्यों बुआ, क्यों? क्यों मेरी खूबसूरती ही मेरे लिए अभिशाप है? क्यों कोई मुझसे मन से प्यार नहीं करता? क्यों सबको सिर्फ मेरा तन और मेरा धन दौलत दिखती है? बस बेटा बस। वंदना रूही को गले से लगाती है। रूही बहुत सोचती है और वो तय करती है कि अब वो कुछ ऐसा करेगी जिससे लोग उसे उसकी खूबसूरती और शान शौकत से बढ़कर उसकी सीरत और उसके सच्चे मन से प्यार करें। अगले दिन रूही अपने बंगले से एक छोटे से मकान में रहने जाती है और अपने गोरे चेहरे पर काला रंग चढ़ा देती है। रूही बेटा, ये तुमने क्या कर दिया? मैंने जो कुछ भी किया है बिल्कुल सही किया है बुआ जी। अब मैं देखूंगी कि कौन मेरी जिंदगी में मेरा साथ देता है और कौन मुझे छोड़कर जाता है। और तुम ये बैग लेकर कहाँ जा रही हो? बुआ जी, मैं अब से एक फैक्ट्री में काम करूंगी और आम जिंदगी जीऊंगी। मैं मेंटली ठीक नहीं हूँ बुआ जी, और मुझे कोई साइकेट्रिस्ट या थेरेपिस्ट की ज़रूरत नहीं है। मुझे शांति अब इसी रूप में मिलेगी। रूही अब एक फैक्ट्री में काम करने लगती है। उसके काले रंग को देखकर कोई उससे जल्दी बात नहीं करता है, लेकिन एक दिन जब वो फैक्ट्री के बाहर ब्रेक टाइम में खाना खा रही होती है, तभी वहां पर पुष्कर नामक एक आदमी आता है।
अरे वाह, कचौड़ियां! क्या आप मुझे इन कचौड़ियों में से एक कचौड़ी दे सकती हो?
क्यों नहीं, ये लीजिए ना, ये लीजिए।
शुक्रिया। आपका नाम?
रूही, और आपका?
पुष्कर, वैसे आप बहुत अच्छी हो। किसी से बातचीत नहीं, बस अपने काम से काम रखती हो आप। आपने कोई दोस्त क्यों नहीं बनाई?
मेरे काले रंग के कारण कोई मेरे पास ही नहीं आता, और आप भी आए हो तो इन कचौरियों की महक से। <laughs>
नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है जी। मेरी स्वर्गवासी नानी जी कहा करती थी कि इंसान की सूरत से ज़्यादा उसकी सीरत अच्छी होनी चाहिए। और आप वाकई में दिल की बहुत अच्छी हो, या यूँ कहूँ तो आप दिल की बहुत धनी हो जी।
धन्यवाद पुष्कर जी। अब ऐसे ही रूही और पुष्कर दोनों रोजाना एक दूसरे से मिलने लगते हैं और एक साथ समय बिताते हैं। उन्हें एक दूसरे से प्यार हो जाता है। वो दोनों एक दूसरे से शादी करने का तय करते हैं और जब वो पंडित जी से मिलते हैं तभी।
बच्चों, शादी का शुभ मुहूर्त तो आज ही है और वो भी आधे घंटे के बाद समाप्त हो जाएगा। इसके बाद शुभ मुहूर्त अगले सात महीनों बाद ही है। क्या?
आ, इतना लेट?
रूही, मैं आपसे शादी करने के लिए और इंतज़ार नहीं कर सकता।
और मैं भी पुष्कर।
तो फिर हम इस मंदिर में अग्नि को साक्षी मानकर शादी कर लेते हैं।
हाँ पुष्कर, यही सही रहेगा। पुष्कर और रूही दोनों एक दूसरे से शादी कर लेते हैं और पुष्कर रूही को अपने घर ले जाता है, लेकिन घर में कोई नहीं होता। पुष्कर, आपका पूरा परिवार कहाँ है? आपने तो कहा था कि आप अपनी माँ, अपने पिता और भाई भाभी के साथ रहते हैं, फिर वो लोग कहाँ चले गए?
दरअसल वो सभी दूसरे गाँव गए हैं, एक शादी में, कल तक आ जाएँगे।
अच्छा, ऐसी बात है क्या? ठीक है। रूही और पुष्कर एक साथ रहते हैं और अगले दिन जब पुष्कर की माँ शीला, पिता हसमुख, भाई तेज और भाभी मोनिका आते हैं, तभी रूही अपने चेहरे को घूंघट के पीछे छुपाए बैठी होती है। देखिए, वैसे तो आपने बहुत गलत किया देवर जी, लेकिन कोई बात नहीं, जल्दबाजी में शादी की है लेकिन मुहूर्त के कारण ही की है, इसीलिए हम सब कुछ नहीं बोलेंगे आपको। हम्म? अरे मोनिका, जा आरती की थाली तैयार कर। हसमुख जी, शगुन के तोहफे दीजिए ना, जो हमें वहां से खरीदे थे। मैं पहली बार अपनी छोटी बहू को देखने वाली हूँ, मेरी बहू की मुंह दिखाई है। शीला जब रूही के चेहरे पर चढ़ा हुआ घूंघट उठाती है तभी उसका काला रंग देखकर हैरान रह जाती है। अरे नहीं, ये क्या, ये तो कोयले से भी ज्यादा काली है। पुष्कर बेटा, तू इस काली कलूटी को कहाँ से उठा लाया?
ये सब क्या है पुष्कर बेटा, तुम्हें जरा सी भी अकल है कि नहीं? तुमने एक काली लड़की से शादी कर ली। अरे तुम में क्या कमी है जो तुमने इस बदसूरत लड़की से शादी कर ली?
हाय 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 हाय, देवरानी साहिबा तो एकदम अरे फुसकी बॉम्ब निकली। अरे मुझे लगा मेरे टक्कर की आई होगी, लेकिन ये तो मेरा एक प्रतिशत भी नहीं है। हाँ, बहुत ही गंदी चॉइस है आपकी देवर जी, कुछ भी कह लो।
अरे और नहीं तो क्या, मुझे तो लगा था कि होगी कोई सुंदर और अच्छे घराने की, ये तो एकदम बदसूरत और हमसे भी ज्यादा गरीब है।
बस, बहुत बोल लिया आप सब। आप लोगों का कोई हक नहीं है किसी की खूबसूरती या बदसूरती पर कोई भी बुरी बात करने का। और रूही अब कोई ऐरी गैरी नहीं है, बल्कि मेरी बीवी है, मेरी धर्म पत्नी। और जहाँ मेरी पत्नी की इज़्ज़त नहीं की जाएगी, वहाँ मैं भी नहीं रहूँगा। चलो रूही।
पुष्कर अपना सारा सामान पैक करता है और वो घर छोड़कर जाने लगता है। अरे पुष्कर बेटा रुक जा।
अरे पुष्कर बेटा। पुष्कर, रुक जा पुष्कर।
आय हाय हाय, बड़ी ही अपशगुनी है ये कल्लो तो। अरे नहीं मतलब देवर जी के जीवन संगनी बनते ही इसने तो कलेश करना भी शुरू कर दिया। अपनी काली और मनहूस शक्ल से मेरे बेटे के जीवन में, हाँ मेरे जीवन में भी अभी अंधेरा फैलाएगी। हाँ। रूही और पुष्कर अब बाहर सड़कों पर चलने लगते हैं, लेकिन तभी अचानक से बारिश आने लगती है और उस बारिश में रूही के चेहरे और पूरे बदन पर लगा हुआ सारा काला रंग धुलकर चला जाता है और उसका असली चेहरा, उसका असली रूप पुष्कर के सामने आता है।
रूही, आपने मुझसे इतना बड़ा सच छुपाया, लेकिन क्यों?
मुझे माफ कर दीजिए पुष्कर, मैं ऐसा करना तो नहीं चाहती थी, लेकिन हालातों के कारण मुझे करना पड़ा। रूही पुष्कर को सारा सच बताती है कि उसने ये नाटक क्यों किया और उस सच को जानने के बाद हैरान और गुस्सा होने की जगह पुष्कर रूही को सीने से लगाता है।
कोई बात नहीं रूही, मैं हूँ आपके लिए।
थैंक यू पुष्कर, आपने सही मायनों में मेरे मन की सुंदरता से प्यार किया है, ना कि मेरी बाहरी सुंदरता से। मैं सच में बहुत शुक्रगुजार हूँ जो मुझे आप जैसा जीवन साथी मिला है।
चलिए, अभी हमें ये जीवन का सफ़र साथ मिलकर तय करना है।
पुष्कर और रूही वंदना के साथ रहने लगते हैं और रूही भी अपना बिजनेस फिर से शुरू करती है और पुष्कर भी फैक्ट्री में काम करके पैसे कमाता है और अपना एक बड़ा सा रेस्टोरेंट ओपन करता है और दोनों अपने जीवन में खूब तरक्की करते हैं। कैलाश और सुमन दोनों गरीब पति पत्नी अपने बेटा बेटी बबली और चीकू के साथ रहा करते थे। कैलाश एक गरीब मजदूर था, वहीं उसकी बीवी सुमन घर से ही टिफिन सर्विस करती, जिससे उनका घर खर्च निकल जाता। एक दिन कैलाश एक जमींदार से कुछ पैसे उधार लेता है, लेकिन वो उन्हें समय रहते चुका नहीं पाता। तभी जमींदार पन्नालाल अपने आदमियों के साथ कैलाश और सुमन के घर पर आता है।
क्यों रे घोंचू, तेरी तो ऐसी की तैसी, पूरे दो महीने से तेरे नखरे नाटक झेल लिए, और कितना रुकूं मैं? अब और मोहलत नहीं दूँगा, अब तो तुझे मेरे पैसे लौटाने ही होंगे, बस बहुत हुआ अब। साहब साहब बस ये एक आखिरी मोहलत दे दो, उसके बाद पक्का, मैं पक्का आपके पैसे लौटा दूँगा। एक एक आखिरी मोहलत दे दो।
वो दरअसल पिछले महीने मेरी तबीयत बहुत खराब हो गई थी, जिस कारण जो पैसे इन्होंने पिछले महीने जुटाए थे वो सभी खर्च हो गए।
वो सब मुझे नहीं पता, मुझे आज पैसे दे दो, वरना तुम्हें अगले छह महीनों तक मेरा नौकर बनना होगा। अब तुम्हारे पास कोई घर या खेती बाड़ी है नहीं जिसे मैं उसके बदले हड़प सकूँ। मेरी ही गलती थी जो मैंने तुझ जैसे भिखारियों को पैसे दिए।
लेकिन साहब, उठा लो रे इसे और ले चलो इसे। अब ये अगले छह महीने तक मेरा नौकर बनकर रहेगा, अपने परिवार से दूर।
साहब साहब ऐसा मत कीजिए साहब साहब मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, मेरे पति को छोड़ दीजिए साहब। सुमन बहुत विनती करती है, लेकिन उस क्रूर पन्नालाल के आदमी कैलाश को पकड़कर गाड़ी में डालते हैं और उसे अपने साथ ले जाते हैं। कैलाश अब पन्नालाल का नौकर बन जाता है। उस बेचारे के साथ खूब अत्याचार भी होता है। सुमन अब अकेली पड़ जाती है, वो खूब रोती है। <laughs> हे भगवान, ये क्या हो गया? अब मैं अकेली क्या करूँगी? मेरे बच्चे अपने पापा से दूर कैसे रह पाएँगे? ये सही नहीं हुआ। <laughs> तभी वहाँ पर बबली और चीकू आते हैं और वो सुमन को सांत्वना देते हुए कहते हैं,
रो मत माँ, पापा जल्दी हमारे पास वापस आ जाएँगे, देखना आप। हाँ माँ, हम पैसे इकट्ठा करके उस मूछ वाले पन्ना लाल काका के पैसे चुका देंगे, जिसके बाद वो हमारे पापा को अपने चंगुल से आज़ाद कर देंगे माँ।
सुमन को अपने बच्चों की बात को सुनकर थोड़ी हिम्मत आती है। वो अब अपने काम को और भी ज्यादा बढ़ा लेती है। दिन में 25 की जगह 50 टिफिन्स बनाने लगती है, लेकिन उससे ग्राहक ही नहीं मिलते। वो बहुत परेशान हो जाती है क्योंकि अब तो उसे ही अकेले अपने बच्चों को पालना था। एक दिन उसके टिफिन सर्विस से टिफिन लेने वाला एक आदमी उसे एक सलाह देता है।
सुमन बहन, क्यों ना तुम अपने टिफिन सर्विस के पोस्टर छपवा कर उन्हें हर जगह लगा लो, इससे तुम्हारे ग्राहकों की संख्या दुगनी तिगुनी हो जाएगी।
अरे वाह, सच में? ये तो आपने बहुत ही अच्छी सलाह दी है भाई, लेकिन मैं पोस्टर्स कैसे छपवाऊंगी? मुझे तो वो काम नहीं आता।
तुम चिंता ना करो बहन, मेरा एक दोस्त है जो पोस्टर छापता है, मैं उससे कह दूंगा, वो तो तुम्हें डिस्काउंट भी दे देगा।
ठीक है भाई, ये बहुत अच्छा होगा, धन्यवाद भाई। सुमन अब पोस्टर्स छपवा लेती है, लेकिन पोस्टर्स छपवाने के बाद भी उसके टिफिन सर्विस की बिक्री कुछ खास बढ़ती नहीं। उसके पास अब दिन ब दिन पैसों की कमी होने लगती है। वो बहुत व्याकुल और चिंताग्रस्त हो जाती है। तभी चीकू और बबली स्कूल से वापस लौट आते हैं। अरे बबली, चीकू, तुम दोनों अभी तो स्कूल गए थे, आज इतनी जल्दी छुट्टी भी हो गई?
नहीं माँ, छुट्टी नहीं हुई, हमें स्कूल से निकाल दिया गया है।
निकाल दिया गया है? मतलब?
हमारी पिछली तीन महीनों की फीस बाकी है ना माँ, इसीलिए हमें गेट से बाहर भगा दिया और कहा है कि जब फीस भरोगे तभी स्कूल में बैठने की अनुमति मिलेगी माँ।
सुमन अब और भी चिंतित हो जाती है। वो बबली और चीकू के स्कूल में जाने के बारे में सोचती है।
आह, मैं काम करती हूँ, आज ही बबली और चीकू के स्कूल के प्रिंसिपल साहब से जाकर बात करती हूँ और उनसे कुछ दिनों की मोहलत देने के लिए कहूँगी। ये दो टिफ़िन भी बाँध देती हूँ, स्कूल से आते वक्त मैं इनकी डिलीवरी कर दूँगी। सुमन उन दो टिफ़िन्स को पैक करती है और चीकू बबली के स्कूल में जाकर प्रिंसिपल सर से मिलती है और उन्हें कुछ दिनों की मोहलत देने के लिए कहती है। प्रिंसिपल सर, मैं आपसे विनती करती हूँ, मेरे पति को भी वो आदमी उठा ले गए और मेरा टिफ़िन सर्विस का काम भी कुछ खास चल नहीं रहा है। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप मुझे थोड़े और दिनों की मोहलत दे दो ताकि मैं बबली और चीकू के स्कूल की फ़ीस लौटा पाऊँ। लेकिन उन्हें यूँ स्कूल के बाहर मत कीजिए, इससे उनकी बहुत सारी पढ़ाई छूट जाएगी।
देखिए सुमन जी, हम आपकी परिस्थिति बखूबी समझते हैं, लेकिन स्कूल के रूल्स एंड रेगुलेशंस को पीछे छोड़कर मैंने आपके दोनों बच्चों को स्कूल में एंट्री दे दी, तो मुझे बाकी बच्चों को भी एंट्री देनी होगी जिन्होंने फीस नहीं भरी है। और अगर मैं यही करता रहा तो कोई फीस भरने की बात को सीरियसली लेगा ही नहीं।
जी, आप वो भी सही कह रहे हो।
इसलिए I am sorry, मैं आपकी मदद नहीं कर सकता। इस हफ्ते आप फीस भर दीजिए, वरना मुझे न चाहते हुए भी चीकू और बबली का इस स्कूल से नाम कटवाना पड़ेगा।
सुमन बहुत घबरा जाती है। वो चिंता में अपने दोनों टिफिन वहीं पर छोड़ जाती है और लोगों से पैसों की मदद मांगने जाती है, लेकिन कोई भी उसे पैसे देने के लिए तैयार नहीं था। तपती धूप में वो लोगों के घरों में जा जाकर उनसे पैसों की मदद मांगती है। उसकी चप्पल भी टूट जाती है, जिसकी वजह से धूप में चल चल कर उसके पैरों में छाले हो जाते हैं। आह, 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 नहीं सुमन, तुझे हिम्मत नहीं हारनी है। चीकू और बबली की स्कूल की फीस भरनी है आह, और उसके लिए हर हाल में मुझे इसी हफ्ते पैसों को इकट्ठा करना होगा। प्रिंसिपल सर को केबिन में बहुत बढ़िया खाने की खुशबू आती है और वो देखते हैं कि टेबल पर दो टिफिन पड़े हैं। वो उन्हें खोलकर सारा खाना सफा चट कर देते हैं और उन्हें वो खाना बहुत पसंद आता है।
वाह, क्या खाना बनाया है सुमन जी ने, अनबिलीवेबल। इतना अच्छा टेस्ट तो मैंने फाइव स्टार रेस्टोरेंट में भी नहीं खाया।
प्रिंसिपल सर खुश होकर सुमन को फिर से स्कूल में बुलाते हैं और कहते हैं,
सुमन जी, आपके हाथों में साक्षात मां अन्नपूर्णा का वास है, उनका आशीर्वाद है। माफ कीजिएगा, लेकिन खुशबू सूंघकर रहा नहीं गया और मैं सारा खाना खा गया। मेरे पास एक सुझाव है जिससे आपका बहुत फायदा हो सकता है।
कैसा सुझाव प्रिंसिपल सर?
सुमन जी, आप मेरे स्कूल के बाहर एक छोटा सा ढाबा खोल लीजिए, जहां पर आप स्वस्थ और मस्त खाना बनाकर बेचना, जो सभी को खूब पसंद आए। और तीन महीनों तक आप जितने पैसे कमाओगे उसका फिफ्टी परसेंट मुझे दे देना। और हाँ, रोजाना मुझे मुफ्त में टिफिन भी दे देना।
जी, ये तो बहुत ही अच्छा सुझाव है, लेकिन मेरे पास ढाबा खोलने के लिए इतने पैसे नहीं हैं फिलहाल।
चिंता मत कीजिए, मैं कुछ पैसे दे दूँगा, आप मुझे वो बाद में लौटा देना। आप ये ढाबा खोलेंगी तो एक तरह से मुझे पैसे और टिफिन देकर आप अपने बच्चों की फीस ही चुकाओगी और आपके ढाबे पर मिलने वाले स्वादिष्ट खाने से ऑफ कोर्स बहुत लोग आएंगे, जिससे मेरी स्कूल का भी एक तरह से प्रमोशन हो जाएगा।
प्रिंसिपल सुमन को पैसे देता है, जिससे वो स्कूल के गेट पर अपना एक छोटा सा ढाबा खोलती है और वहां पर वो स्वस्थ और स्वच्छ खाना बेचती है। दो से तीन दिनों में उसका ढाबा गांव में मशहूर हो जाता है और सभी को उसके हाथ का खाना बहुत पसंद आता है।
अरे बढ़िया जी बढ़िया, क्या खाना है! ऐसा अलौकिक स्वाद तो मैंने कभी नहीं चखा, मानो कोई जादुई पदार्थ मिलाया हो इस खाने में। हाँ, और मुझे भी आपके स्कूल ढाबे का खाना बहुत पसंद आया। यहाँ का खाना खास करके स्कूल जाने वाले छोटे बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा और पौष्टिक है।
सुमन के बच्चे भी स्कूल में ठीक से पढ़ने लिखने लगते हैं। सुमन रोजाना प्रिंसिपल को टिफिन देती और तीन महीनों तक उसे अपनी कमाई का पचास प्रतिशत देती है। आगे जाकर और भी पैसे कमाकर वो अपने पति कैलाश को भी उस पन्नालाल की कैद से आजाद कर देती है और वो चारों खुशी से फिर से एक साथ रहने लगते हैं। सुमन बहुत सारे पैसे जोड़कर आगे जाकर गांव में एक बड़ा रेस्टोरेंट खोलती है और जीवन में भरपूर तरक्की करती है। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।